नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। साथियों, बात करेंगे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस की बात करेंगे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग, paryavaran evs के एनसीईआरटी के पैटर्न पर टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन रहने वाले हैं। और ये दोस्तों टॉप ट्वेंटी का क्ला-, ए, क्लास नंबर आपका थर्टी एट है और इसकी classes अगर पिछली classes आपने नहीं देख पाई है किसी कारण की बस या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आई बटन पर लिंक मिलेगा, तो सारी classes आप फ्री ऑफ कॉस्ट विजिट कर सकते हैं। शुरुआत करेंगे टॉप ट्वेंटी में से। आप लोगों का फीडबैक कितना है, टेन प्लस है या फिफ्टीन प्लस एबव, जितना भी आपको स्कोर हो आप लोग कमेंट के माध्यम से अपना अपना फीडबैक करना है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। बात करेंगे प्रथम प्रश्न की। धातु में प्रस्तर किसे कहा जाता है? बॉक्साइट, विटामिन, अयस्क या मेला, ए, मेटलाइट को कहा जाता है। सभी कमेंट कीजिएगा। धातु में प्रस्तर की बात कर रहे हैं तो धातु में प्रस्तर जो होता है वह किसको कहा जाता है? अयस्क को कहा जाता है। अब आप बोलेंगे अयस्क को क्यों कहा जाता है? साथियों, अयस्क से ही विभिन्न प्रकार के धातुओं को प्राप्त होती है। दूसरा प्रश्न है जो इंद्रधनुष से संबंधित है और आपको पता है कई बार इंद्रधनुष से संबंधित आपके एग्जाम पर प्रश्न पूछा जाता है। इंद्रधनुष में रंगों का क्रम पूछा गया है, बैगनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल, जामुनी, लाल, ठीक है। ये कौन सा आपके दिए गए हैं चार ऑप्शन, कौन कौन सा होगा? तो राइट ऑप्शन आपका क्या होने वाला है? तो इंद्रधनुष में जो रंगों का क्रम होता है वह होता है बैनी, जानी, हरा, पीनला। क्या होता है? बैनी, जानी, हपीनला, यानी बैगनी, नीला, जामुनी, नील, ए, नील से नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। देखिए पूरा ध्यानपूर्वक समझिएगा। बैगनी, नील, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। इंद्रधनुष के ऊपरी हिस्से में सबसे क्या होता है? लाल होता है, सबसे नीचे में बैगनी होता है। ये पहचान है जरूरी है। और इंद्रधनुष में रंगों का क्रम क्या होता है? विवग्योर। इंग्लिश में आपको क्या याद रखना है? विवग्योर आपको याद रख लेना है। अगला पूछा जा रहा है ध्वनि ज़्यादा तेज से चलती है, किस पर चलती है? निर्यात में, पानी में, हवा में या लकड़ी में चलती है। तो सबसे ज़्यादा अगर तेज ध्वनि की बात करें ध्वनि की, तो सबसे ज़्यादा दोस्तों लकड़ी पे चलती है। ध्वनि की चाल जो है माध्यम में घनत्व पर निर्भर करता है। जैसे जैसे माध्यम घनत्व बढ़ता जाता है वैसे ही ध्वनि की चाल भी बढ़ती जाती है। लोहे में सबसे ज़्यादा होती है। विकल्प में दिए गए माध्यम लकड़ी घनत्व सबसे अधिक है, अतः लकड़ी ध्वनि या साउंड चाल या स्पीड सबसे अधिक होगी। अगर कोई लोह पदार्थ दिया रहेगा, ठोस लोहा, तो वहाँ पर हो जाएगी। आप देखेंगे स्कूलों में एक घंटी जो होती है, गांव में देखते हो स्कूलों में लोहे की घंटी या रिंग होती है, ठीक है। तो आप लोग देखते होंगे वह ठोस होता है तो आवाज़ क्या होती है उस पर ज़्यादा होती है।
रोहित कार्ड सीट को कैंची से काटते हुए कई आकृतियाँ बना रहा है। इस कार्य में किस बल का उपयोग में लिया जा रहा है? मांसपेशीय बल, घर्षण बल, यांत्रिक बल या गुरुत्वाकर्षण बल। देखिए, रोहित कार्ड को सीट से कैंची से काटते हुए आकृतियाँ बना रहा है, तो ये जो बिस, किस बल का उपयोग इस पर कर रहा है रोहित? यांत्रिक बल का इस पर उपयोग कर रहा है, क्योंकि कैंची से वस्तु को काटने पर यांत्रिक बल का प्रयोग होगा। अतः रोहित द्वारा काट सीट को कैंची से काटने में यांत्रिक बल का उपयोग लाया जा रहा है। आई होप प्रत्येक शिक्षक बंधु, प्रत्येक भाई बहन गृहिणी अच्छे तरीके से कमेंट कर रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पर फीडबैक सर्वोपरि है, आपका कमेंट सर्वमान है। साथियों, पांचवा प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर आ चुका है कि एक गेंद किसी वेग से ऊपर की ओर उछाली जाती है, 50 मीटर ऊंचाई तक जाकर फेंकने वाले के पास लौट कर आती है, तो इसके द्वारा तय की गई कुल दूरी <coughs> 50 मीटर, इसका कुल विस्थापन 100 मीटर, इसका कुल विस्थापन शून्य <coughs> या इसके द्वारा तय की गई कुल दूरी 120 मीटर। सभी कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। तो राइट ऑप्शन दोस्तों आ चुका है कि कोई भी गेंद किसी वेग के ऊपर की ओर उछाली जाती है, ये 50 मीटर ऊंचाई तक जाकर फेंकने वाले के पास लौट आती है, तो इसका कुल विस्थापन शून्य हो जाएगा, क्योंकि 50 मीटर फेंकी गई गेंद को पुनः फेंकने के हाथ में आ जाती है, तो गेंद से द्वारा तय की गई कुल दूरी 100 मीटर हो जाएगी, जो गेंद का कुल विस्थापन शून्य हो जाएगा। छठवां प्रश्न स्क्रीन पर है। यदि एक चुंबक की छड़ को लंबाई से चार टुकड़ों में काटा जाए तो ध्रुवों की कुल संख्या कितनी होगी? दो, चार, आठ या छः। मान लीजिए एक छड़ हो गए, एक होता है नॉर्थ, एक होता है साउथ। चुंबक में दो ही होते हैं आपके, एक नॉर्थ होता है, एक साउथ होता है। और नॉर्थ और साउथ को चार चार भागों में आप लोगों को विभाजित करना है। तो एक, दो, तीन, चार भागों में विभाजित हो गया। तो one, two, three, four, five, six, seven और ये एट हो जाएगा। तो ध्रुवों की संख्या कितनी हो जाएगी साथियों? आठ हो जाएगी। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। <coughs> चार उत्तर ध्रुव हो जाएंगे और चार दक्षिण ध्रुव हो जाएंगे।
अगला प्रश्न है, एक उदासीन जो पिंड होता है केवल धनात्मक आवेश या कई गुणात्मक आवेश नहीं होता है, केवल धन आवेश कोई ऋणात्मक अवशेष नहीं होता है, या ऋणात्मक एवं धनात्मक आवेश बराबर मात्रा में होते हैं। देखिए कोई एक उदासीन, ठीक है, जो उदासीन होता है, जैसे आप उदासीन अम्लता की बात करेंगे, पीएच मान अगर सात है तो वह जल का होता है जो उदासीन कहलाता है, ना वह क्षार कहलाता है ना ही अम्ल कहलाता है। इसी प्रकार जब उदासीन कोई पिंड होगा तो वह ऋणात्मक एवं धनात्मक वेश उसके बराबर होंगे, ये आपको ध्यान देना है। आठवां प्रश्न स्क्रीन पर है, दिया गया है, क्या पूछा जा रहा है, आइए देख लेते हैं, समझ लेते हैं और आपका फीडबैक जान लेते हैं। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है तैंतीस डिग्री सेल्सियस, अड़तीस, अंठानवे दशमलव छः सेल्सियस या सैंतीस डिग्री सेल्सियस। आप सभी लोग जानते समझते हैं, ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। मानव शरीर का सामान्य ताप अगर डिग्री में पूछा जाए सेल्सियस में तो सैंतीस होता है, और अगर फारेनहाइट में पूछा जाए तो 98.6 फारेनहाइट होता है, और अगर अगर केल्विन में पूछा जाए तो इकतीस सौ केल्विन होता है। ये तीनों फॉर्मेट आपको सामान्य तापमान की बात करेंगे, <clears throat> सैंतीस, अंठानवे सिक्स और इकतीस सौ। नौवां प्रश्न है, घड़ी की स्प्रिंग में संग्रहित ऊर्जा जो होती है वह यांत्रिक ऊर्जा, चुंबकीय ऊर्जा, प्रकाशीय ऊर्जा या विद्युत ऊर्जा होती है। मेरे सभी प्यारे मित्र, मेरे सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाएं, कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। आपका कमेंट सर्वोपरि है, आपका कमेंट सर्वमान्य है। तो घड़ी की स्प्रिंग में कौन सा आपका ऊर्जा होती है, एनर्जी होती है, वह होती है साथियों यांत्रिक ऊर्जा। प्रत्यास्थ स्थितित ऊर्जा होती है। यांत्रिक ऊर्जा एक पदार्थ या प्रणाली की गति से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा है। उदाहरण के लिए मशीनों में काम करने के लिए यांत्रिक ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम है? हवा, जलधारा, ध्वनि, प्रकाश का। देखिए आप सभी लोग जानते होंगे जब बारिश होती है तो बादल भी गरजते हैं, बिजली भी चमकती है और पानी के बूंदें भी आती हैं। तो इनसे हमारा जब बारिश के मौसम में ये सारा उत्तर आपका क्लियर हो जाता है। देखते होंगे जो गरज होती है बिजली पहले आता है, यानी प्रकाश पहले आ जाती है, फिर आवाज़ बाद में आती है, एक तेज़ से गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है। जैसे तेज़ बिजली चमकेगी प्रकाश आएगा, इसके बाद हमें क्या है सूचना मिल जाती है कि जो बादल गरजने की आवाज़ है बहुत ज़्यादा होने वाली है। तो प्रकाश का वेग अधिकतम होता है, यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्योंकि साथियों ब्रह्मांड में अब तक ज्ञान सबसे तेज गति प्रकाश की हुई है और प्रकाश निर्वात में भी गति कर सकता है। निर्वात में जो प्रकाश की चाल होती है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है या तीन गुणे मीटर प्रति सेकंड होती है।
अगला प्रश्न है साथियों, प्यारा सा प्रश्न है, न्यारा सा प्रश्न है, आप लोगों का प्यारा प्यारा फीडबैक मिलेगा। शून्य घर्षण बल वाले सतह पर चलना अपेक्षाकृत आसान है, मुश्किल है या असंभव है या इनमें से कोई नहीं है। मेरे सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाएं शिक्षक बंधु प्रत्येक भाई बहन कमेंट कीजिएगा। मेरे सभी प्यारे मित्रों का, सभी मित्रों का जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, शून्य घर्षण बल वाले सतह पर चलना अपेक्षाकृत क्या होता है? आसान नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि वह असंभव वाली बात हो जाएगी। जब घर्षण ही नहीं रहेगा तो आप सतह पर नहीं चल पाएंगे, एक पल भी टिक ही नहीं सकते हैं, क्योंकि जो गति करने में वस्तु का विरोध करती है वही घर्षण बल कहलाता है और इसकी दिशा सदैव वस्तु की गति की दिशा के विपरीत होती है। अतः शून्य घर्षण बल वाले सतह पर चलना संभव होगा। सड़क पर अगर आप चल रहे हैं तो आपके पैर आगे बढ़ते हैं, लेकिन रोड क्या है पीछे की ओर जाती जाती है, ठीक है, तो विपरीत दिशा होती है, वहाँ पर घर्षण का कार्य होता है। गुरुत्वाकर्षण बल की अनुपस्थिति में वस्तु का भार निम्न में से क्या होगा? भारहीन, अपेक्षाकृत ज़्यादा भार, अपेक्षाकृत अल्प यानी कम भार, या इनमें से कोई नहीं। साथियों, गुरुत्वाकर्षण बल की बात कर रहे हैं। आप सभी लोग ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं, शिक्षक बंधु हैं, और यानी मैं आपका यानी jaiswal sir आप सभी को नमन करते हैं, शिक्षकों को नमन करते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल अनुपस्थिति में वस्तु का भार जी बात करेंगे अगर तो भारहीन हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है वह गुरुत्वाकर्षण बल अनुपस्थिति में बल भारहीनता की स्थिति में आ जाता है, क्योंकि वस्तु का भार वस्तु के द्रव्यमान एवं गुरुत्व त्वरण जी के गुणनफल के बराबर होता है। पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्वीय त्वरण जी का मान शून्य होने पर वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, इसलिए त्वरण का मान बहुत ही जरूरी है। अगला प्रश्न दिया गया है, परम तापमान पैमाना कौन सा है? सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन या उपरोक्त सभी। देखिए साथियों, परम तापमान पैमाना जो होता है वह किसमें नापा जाता है? सभी को पता है, केल्विन में नापा जाता है और इसे टी से सूचित किया जाता है। टी बराबर आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये परम ताप पैमाना की बात कर रहे हैं। अब बात कर रहे हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर क्या दिया गया है? पानी के साथ प्रयोग करते हुए ज्योति यह देखती है, स्टील की खाली कटोरी पानी पर तैरती है, लेकिन लोहे की एक छोटी कील डूब जाती है। इसे जो है किस तथ्य द्वारा व्याख्या किया जा सकता है? साथियों, स्टील की कटोरी पर लगने वाला बल उसके भार की तुलना में ज़्यादा है, जबकि लोहे की कील पर लगने वाला उसके भार की तुलना में कम है, इसलिए वह डूब जाती है। तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन आपका क्लियर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रकार का सभी को पता होगा, ईवीएस आपके इन्वायरमेंट स्टडीज पर्यावरण अध्ययन में इस प्रकार के प्रश्न जरूर दो तीन प्रश्न पूछे ही जाते हैं, तो प्रत्येक प्रश्न यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। साथियों, कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को घर्षण प्रकरण पढ़ाते समय शिक्षिका जो है ग्रह समझाने के लिए अनेक उदाहरण देती हैं, घर्षण को समझाने के लिए अनेक उदाहरण देती हैं कि वर्षा हमारे लिए कई तरीके से उपयोगी है। उसके द्वारा किए गए निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे गलत बताना है कि हमारे जूतों और ज़मीन के बीच होने वाले घर्षण के कारण हम चल पाते हैं। ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंकी गई वस्तु घर्षण के कारण ही हमेशा हमारे पास वापस वापस आती। देखिए ये आप भी ऑप्शन गलत दिया गया है, क्योंकि जो ऊर्ध्वाधर कोई भी वस्तु जब आप फेंकते हो तो घर्षण के कारण नहीं आती है, वह आती है साथियों गुरुत्वाकर्षण के कारण। किसके कारण आती है? गुरुत्वाकर्षण के कारण आती है। इसलिए हमारा जो बी ऑप्शन है या कथन है गलत दिया गया है, या यही पूछा गया कि कौन सा कथन गलत है, तो बी ऑप्शन वाला कथन गलत हो जाएगा। बाकी ब्रेक लगाने पर वाहन भी रुक जाएंगे और पेन की वो टिप जो होती है वह पेपर के बीच होने वाले घर्षण के कारण ही हम लिख पाते हैं। अगला प्रश्न दिया गया नींबू से संबंधित है। नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्योंकि नींबू का जो घनत्व है वह नमकीन पानी में कम हो जाता है। या नमकीन पानी के घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, या साधारण पानी का घनत्व जो है नमकीन पानी के घनत्व से अधिक होता है, या नींबू का घनत्व नमकीन पानी से अधिक होता है। सचिव नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्योंकि नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से क्या होता है, अधिक हो जाता है, इसलिए वह तैरता रहता है। वायु की आर्द्रता से नापी जाती है हाइग्रोमीटर, नैनोमीटर, ग्लूकोमीटर या बैरोमीटर। साथियों वायु की आर्द्रता से जो नापा जाता है, ठीक है, वह क्या हो जाएगा, तो वायु की आर्द्रता जो है साथियों वह किससे नापी जाती है, वह आपके हाइग्रोमीटर की बात करेंगे। हाइग्रोमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है, इसकी सहायता से वायुमंडल में व्याप्त आर्द्रता को नापा जाता है और वायुमंडल में विद्यमान अदृश्य जलवाष्प की मात्रा आर्द्रता कहलाती है, जबकि बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब नापा जाता है। रक्तचाप मापने के उपकरण का क्या नाम होता है? स्फाइग्नोगैनो, स्फाइग्नोमैनोमीटर, ईसीजी, थर्मामीटर या स्टेथोस्कोप की बात करेंगे। चारों ऑप्शन बेहतरीन है, चार में से एक जरूर आएगा, ध्यानपूर्वक समझ लीजिए इस प्रश्न को बात कर रहे हैं। तो रक्तचाप मापने की जब भी बात आती है स्फाइग्नोमैनोमीटर की बात की जाती है और ईसीजी, थर्मामीटर, स्टेथोस्कोप जो है आपका थर्मामीटर शरीर के तापमान पर होता है, समान अगर सैंतीस डिग्री सेल्सियस में होता है और अंठानवे पॉइंट सिक्स फ़ारेनहाइट होता है। और ईसीजी की बात करें, दिल से जुड़े अंगों और उनके रोगों का पता लगाने के होता है। और जो स्टेथोस्कोप होता है, हृदय तथा फेफड़ों की आवाज़ सुनना, डॉक्टर में जो गले में लगाए रहते हैं एक या लटकाए रहते हैं, वो उसे ही कहते हैं स्टेथोस्कोप, जो हृदय तथा फेफड़ों की आवाज़ सुनने के लिए होता है। अगला प्रश्न है, वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है? न्यूसीमीटर, गैलेक्टोमीटर, हाइटोमीटर या हाइग्रोमीटर कहा जाता है। मेरे सभी प्यारे मित्र, मेरे सभी शिक्षक बिंदु कमेंट कीजिएगा, आपका कमेंट सर्वोपरि है, सम्मान है। वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है साथियों? तो वर्षा मापने का जो यंत्र होता है उसे हाइटो, हाइटोमीटर कहा जाता है, जिसे हम रेन, रेन, रेन गेज कहते हैं। इस यंत्र का उपयोग वर्षा मापने के लिए किया जाता है और वर्षा नापने के लिए अधिकतर मौसम विज्ञानी में उदाहरण दिया जाता है। और उन्नीस सौ बासठ में क्रिस्टोफर वेन ने ब्रिटेन में पहला रेन गेज बनाया और रेन गेज का उपयोग करते समय रेन गेज में वर्षा मिलीमीटर में मापी जाती है और तेज हवाओं या बर्फ़ वाली बारिश में रेन गेज से वर्षा का पता अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है। ये भी आपको ध्यान है, अगर तेज बारिश, तेज बारिश हो रही है, बर्फ़ वाली बारिश हो रही है, तो वहाँ पर रेन गेज से जो है वर्षा का पता लगाना फिर मुश्किल पड़ जाता है। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? जे एल बेयर्ड, अरस्तु ने, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने या निकोल, ए, निकोला टेस्ला ने किया था? आपका कमेंट सर्वोपरि है, आपका कमेंट फीडबैक शर्मान है। टेलीविज़न के आविष्कार की अगर बात करें तो टेलीविज़न का आविष्कार साथियों जे एल बेयर्ड ने किया था। टेलीविज़न या टीवी दूरसंचार का माध्यम है जो बहुआयामी ध्वनियुक्त चलचित्रों को प्रेरित करने के लिए उपयोग किया जाता है। और स्कॉटलैंड के John Logie Baird mechanical engineering इन्होंने टेलीविज़न का आविष्कार किया था। 1928 में बेयर्ड टेलीविज़न डेवलपमेंट कंपनी से पहला ट्रांसअटलांटिक टेलीविज़न प्रसारण किया गया था। तो ये रहे दोस्तों आपके टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। टॉप ट्वेंटी में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, कितना स्कोर है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। हम मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।